अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है और आप लोग एक न्यू Pan Card Apply करना चाहते हैं तो ऑनलाइन ही आप लोग घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से सिर्फ आधार कार्ड से एक न्यू Pan Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Then apply करने के बाद में मात्र 15 दिनों के अंदर ही आपका जो Pan Card है फिजिकल वाला, वो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाता है और जो डिजिटल Pan Card है वह मात्र 24 घंटे के अंदर ही आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाता है और इसके बाद आप लोग इस Pan Card को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आप लोगों को टाइप करना है Pan Card. इतना टाइप करने के बाद में सर्च कर देना है। पहले नंबर पर ही आपको वेबसाइट देखने को मिलेगी online pan एप्लीकेशन। आपको इसी वाली वेबसाइट पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा Apply Online और सबसे पहले यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप को सिलेक्ट करना है, जिसमें कि पहले वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करेंगे new PAN Indian citizen. Second number पर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। कैटेगरी में आपको यहाँ पर इंडिविजुअल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर एप्लीकेंट की इन्फॉर्मेशन को फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले टाइटल सिलेक्ट करेंगे। टाइटल में अगर कोई भी लड़का है तो उसे श्री सिलेक्ट करना है, कोई भी लड़की है कुमारी तो उसे कुमारी सिलेक्ट करना है, अगर कोई महिला है तो उसे श्रीमती सिलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को लास्ट नेम को फिल करना है। यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम फिल करना है और इसके बाद मिडिल नेम फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको इस कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट करनी है। ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर को एंटर करना है। एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स पर आप लोगों को टिक लगाना है। Then इसके बाद में यहाँ पर एक और बॉक्स दिखाई देगा, इस पर भी आपको टिक लगा के सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने एक टोकन नंबर जनरेट होके आ जाएगा, जिसे कि आप लोगों को नोट करके कहीं पर रख लेना है या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। और यहाँ पर continue with PAN application form वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे की साइड में आना है। दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं कि आपको पीवीसी फिजिकली Pan Card चाहिए या नहीं, तो हमें पीवीसी Pan Card चाहिए, इसलिए यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट को एंटर करना है। जो भी आपके आधार कार्ड पर नाम है सेम टू सेम नेम यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर आप लोगों का जो टाइटल है और लास्ट नेम है, फर्स्ट नेम है, वो ऑटोमेटिक ही लिख के आ जाएगा। और इसके बाद में आपके Pan Card पर जो भी नाम प्रिंट होके आएगा वो नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपकी आ जाएगी। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को अपने जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन नंबर वाले ऑप्शन में कुछ भी फिल नहीं करना है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपको किसी और नाम से भी जाना जाता, अगर आपका कोई और नाम भी है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और इसके बाद में यहाँ पर पूछा जा रहा अगर कोई भी सिंगल पेरेंट है तो उसको यस करना है, नहीं तो नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर अपने पिताजी के लास्ट नेम को फिल करना है, इसके बाद फर्स्ट नेम फिल करेंगे और मिडिल नेम फिल करेंगे। इसी तरह से यहाँ पर आप लोगों को अपनी माताजी का लास्ट नेम फिल करना है, इसके बाद में फर्स्ट नेम और यहाँ पर मिडिल नेम फिल करना है।
अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा आपका जो pan card प्रिंट होके आएगा तो उस पर आप लोग किसका नाम चाहते हैं, अपने पिताजी का नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं या फिर अपनी माताजी का नाम। तो हमने यहाँ पर पिताजी का नाम सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद में नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और अब आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम बतानी है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। अगर आप लोग कोई भी काम नहीं करते और कोई भी पैसा नहीं कमाते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है नो इनकम, आप इसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला है रेसिडेंस, दूसरा ऑफिस। तो हम यहाँ पर रेसिडेंस एड्रेस को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप लोगों को अपने कंप्लीट रेसिडेंस एड्रेस यानी कि अपने घर के पते को फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले फ्लैट, रूम, डोर या फिर ब्लॉक नंबर को फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को अपनी बिल्डिंग या विलेज का नाम फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को पोस्ट ऑफिस या रोड स्ट्रीट का नाम फिल करना है। एरिया लोकेलिटी का नाम फिल करेंगे, टाउन सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ से आपको अपनी कंट्री का नाम सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने स्टेट का नाम फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने एरिया के पिन कोड को एंटर करना है। जिप कोड में आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, ये आपको ऐसे ही छोड़ देना है। ऑफिस एड्रेस में भी आपको कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है। और नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको अपने टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी की डिटेल को फिल करना है, जिसमें कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पहले से ही फिल रहेगी। और यहाँ से आपको अपने कंट्री कोड को सिलेक्ट करना है, जैसे कि हम इंडिया का सिलेक्ट करेंगे तो इंडिया का होता है 91, यही कंट्री कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिप्रेजेंटेटिव एसेस, तो यही मेन ऑप्शन होता है। इसमें आप लोगों को नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करना है। अगर आप लोग इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं तो आपका pan card नहीं बनेगा, इसलिए आपको यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। Then select करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को टाइटल सिलेक्ट करना है। अब इसमें आप अपने माता या फिर पिता की इन्फॉर्मेशन को फिल करेंगे। तो अगर आप अपनी माता जी की इन्फॉर्मेशन को फिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर श्रीमती सिलेक्ट करेंगे। अगर आप पिता की इन्फॉर्मेशन को फिल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर श्री सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को जिसका भी आप नाम यहाँ पर देना चाहते हैं उनके लास्ट नेम को फिल करना है। यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम फिल करना है और यहाँ पर मिडल नेम फिल करना है। नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर उनके कंप्लीट एड्रेस को फिल करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को ब्लॉक, डोर या फिर रूम नंबर फिल करेंगे। इसके बाद बिल्डिंग या फिर विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस का नाम, एरिया लोकेलिटी का नाम, सिटी टाउन और डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को कंट्री का नाम सिलेक्ट करना है और इसके बाद में यहाँ पर अपने एरिया के पिन कोड को फिल करना है। जिप कोड आपको फिल नहीं करना है और सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेव ड्राफ्ट्स, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करते जाना है, जिससे कि आपने जितनी भी इन्फॉर्मेशन फिल की है ये सारा डाटा आप लोगों का सेव होता रहेगा। इसके बाद में कुछ नीचे की साइड में आपको आना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने एरिया कोड को फिल करना है, एओ टाइप, रेंज कोड और एओ नंबर। अगर ये सारी चीज़ें आप लोगों को नहीं पता है तो इसका एक सिंपल सी ट्रिक होती है। नीचे के साइड में आएंगे, इंडियन सिटीजन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ से आपको अपनी स्टेट का नाम सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको अपनी सिटी का नाम सिलेक्ट कर लेना है।
और इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने एरिया का नाम फिल करके फैच वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके एरिया का जो भी एओ कोड, रेंज कोड वगैरह है वह ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद में नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा, जहां पर आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट्स को देना है कि आप Pan Card के लिए कौन-कौन से दस्तावेज दे सकते हैं। पहला डॉक्यूमेंट आपको आइडेंटिटी प्रूफ के लिए देना है, दूसरा एड्रेस प्रूफ के लिए देना है, तीसरा डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए देना है। आइडेंटिटी प्रूफ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम इतने सारे डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आधार कार्ड को देंगे और एड्रेस प्रूफ के लिए भी हम आधार कार्ड को ही देंगे और डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए भी हम आधार कार्ड को ही सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर तीनों में ही हमने आधार कार्ड ही सिलेक्ट कर लिया। अब डिक्लेरेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो डिक्लेरेशन में आप लोगों ने जिनका भी नाम फिल किया था तो उनका ही नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को रिप्रेजेंटेटिव एसेस इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने प्लेस का नाम एंटर करना है। जिस भी दिन अप्लाई कर रहे हैं Pan Card तो वो डेट ऑटोमेटिक ही आ जाएगी। प्लेस में आप लोग अपने सिटी, टाउन या फिर डिस्ट्रिक्ट का नाम भी फिल कर सकते हैं और यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और इसके बाद कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेंट के आधार कार्ड नंबर के स्टार्टिंग के 8 डिजिट को फिल करना है। जो भी आधार कार्ड पर नेम है सेम टू सेम नेम यहाँ पर ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। और इसके बाद में यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आते जाना है। आपने अपने फॉर्म में जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन को फिल किया था सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने आ जाएगी। और यहाँ पर आप जो कुछ भी डॉक्यूमेंट्स देना चाहते हैं वो दस्तावेज भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। और इसके बाद में प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में पेमेंट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाते हैं, तो इनमें से आपको किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और नीचे की साइड में आएंगे, आपको कितने रुपए की पेमेंट करनी है वो भी आप देख सकते हैं। मात्र एक सौ सात रुपये की पेमेंट कंप्लीट करनी है। अगर आप किसी भी शॉप से Pan Card अप्लाई करवाते हैं तो वहाँ पर आप लोगों से एक सौ सत्तर रुपये से दो सौ रुपये तक एक Pan Card अप्लाई करने के ले लेते हैं। और भी कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करके प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अमाउंट और ट्रांजैक्शन आईडी आ जाएगी। पे कंफर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। इसके बाद आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर, जिसमें कि आप net banking, credit card, QR code, wallet और यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। हम क्यूआर कोड से पेमेंट करेंगे। यहाँ पर आप लोगों को भीम यूपीआई सिलेक्ट करके मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में डिस्प्ले पर एक क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है और स्कैन करने के बाद में आप लोगों को किसी भी पेमेंट एप्लीकेशन के माध्यम से पेमेंट को कंप्लीट कर देना है।
और इसके बाद में आपकी जो पेमेंट है वह सक्सेसफुल यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। पेमेंट रिसिप्ट में पेमेंट स्टेटस में आप लोग देख सकते हो सक्सेस लिख के आ चुका है। इसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड को ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा जनरेट एंड प्रिंट, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट होके आ जाएगी। यहाँ पर आप लोगों को डाउनलोड पीडीएफ का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद में जब आप इस पीडीएफ को ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक पासवर्ड लगा हुआ रहेगा। अब पासवर्ड आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वही आपका पासवर्ड रहेगा। डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को बिना किसी स्पेस के टाइप करना है, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ 1 जनवरी सन 2002 है तो आपको पासवर्ड में टाइप करना है zero one zero one two double zero two. इस तरह से आप लोगों को पासवर्ड टाइप करना है। इसके बाद में ये जो पीडीएफ है वह आपके सामने ओपन हो जाएगा। पीडीएफ आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर आपको दो फोटो लगाने हैं। आप लोग जिसके भी नाम से pan card अप्लाई कर रहे हैं तो उस बच्चे के आपको यहाँ पर दो फोटो लगा देने हैं। इसके बाद में आपने जिसे भी रिप्रेजेंटेटिव बनाया है उसके आप लोगों को यहाँ पर सिग्नेचर करने हैं। एक सिग्नेचर आपको यहाँ पर क्रॉस में करना है, यानी कि जो सिग्नेचर आप करेंगे तो वो आधा फोटो पर होना चाहिए और आधा इस फॉर्म पर होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर इस वाले बॉक्स में आपको एक सिग्नेचर करना है। ध्यान रखना है यहाँ पर जो भी सिग्नेचर करेंगे वह रिप्रेजेंटेटिव के सिग्नेचर होंगे। जिसके भी नाम से आप pan card बना रहे हैं उसके आपको कोई भी सिग्नेचर नहीं करने हैं, उसके सिर्फ आपको दो फोटो यहाँ पर लगाने हैं। ये दो जगह पर सिग्नेचर होगा। इसके बाद में एक जगह पर आपको और सिग्नेचर करना है। इसी फॉर्म के कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को एक बॉक्स देखने को मिल जाएगा। तीसरी जगह आप लोगों को यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव के सिग्नेचर को करना है। रिप्रेजेंटेटिव अगर आपने फादर को बनाया है तो तीनों जगह पर ही आप लोगों को फादर के सिग्नेचर करने हैं। और इसके बाद में जैसे ही आप लोग सिग्नेचर कंप्लीट कर लेते हैं, फॉर्म में फोटो वगैरह चिपका लेते हैं, अब आप लोगों को करना क्या है, जो भी आप लोगों ने सिग्नेचर और फोटो लगाया है उस वाले फॉर्म को ले लेना है। साथ ही आप लोगों को आधार कार्ड की फोटोकॉपी को करवा लेना है और साथ ही आप लोगों को अपने फादर के आईडी प्रूफ को यानी कि उनके आधार कार्ड की फोटोकॉपी को करवा लेना है। इन तीनों ही डॉक्यूमेंट्स को आप लोगों को अटैच कर लेना है और एक लिफाफा के अंदर रख लेना है। अब आप लोगों को करना क्या है, इन तीनों ही डॉक्यूमेंट को स्पीड पोस्ट के माध्यम से pan card ऑफिस में सेंड कर देना है। जब आप लोगों के सामने ये एक्नॉलेजमेंट की स्लिप जनरेट होगी तो वहीं पर आप लोगों को यहाँ पर pan card ऑफिस का एड्रेस देखने को मिल जाएगा। तो इसी एड्रेस पर आप लोगों को इन डॉक्यूमेंट्स को बाई पोस्ट सेंड कर देना है। यहाँ पर जो भी एड्रेस है स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जरूरी नहीं है कि आपकी जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है उस पर भी सेम एड्रेस हो। आप लोगों को इस वाले एड्रेस पर सेंड नहीं करना है। आपको जो भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप मिली है उस पर जो एड्रेस दिया हुआ है तो आपको उसी एड्रेस पर ये सभी डॉक्यूमेंट्स को स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करना है। जैसे ही दोस्तों आपके डॉक्यूमेंट्स
pan card के ऑफिस में पहुंच जाते हैं, इसके बाद में आपका जो फिजिकली pan card है वह मात्र 15 दिनों के अंदर ही आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाता है। और इसी के साथ में आपके pan card का जो पीडीएफ है वह मात्र दो से तीन दिनों के अंदर ही आपने जो ईमेल आईडी दी है उस ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जब आप लोग minor pan card के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके pan card पर फोटो और सिग्नेचर नहीं होंगे, आपका जो pan card है वह बिना फोटो और सिग्नेचर का बन के आ जाएगा। और जैसे ही आपकी उम्र 18 साल से ज़्यादा हो जाती है, इसके बाद में आप लोगों को अपने pan card पर फोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर देना है। इसके बाद में आपको दोबारा से ऑर्डर कर देना है, आपका जो pan card है दोबारा से आ जाएगा। आपका जो pan card नंबर है वो वही रहेगा, pan card नंबर चेंज नहीं होगा। सो इस तरह से आप लोग online ही घर बैठे एक minor pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।